So hey guys welcome to my channel today's topic is neural tube defect ठीक है? आज से हम लोग करेंगे इंपॉर्टेंट जितने भी genetics के टॉपिक्स हैं, ठीक है, उसके बारे में डिस्कस तो ये है video number one complete genetics करेंगे हम सब पार्ट्स में, ठीक है, जितने भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। तो फ़र्स्ट टॉपिक है neural tube defect that's a very important topic ठीक है। Neural tube defect actual में होता क्या है? मोस्ट कॉमन कंजेनिटल डिफेक्ट ये क्या है? बहुत ही ज़्यादा कॉमन कंजेनिटल डिफेक्ट है, ठीक है? सेकंड मोस्ट कॉमन है after congenital heart disease clear है? Occurring in approximately more than one in the thousand live birth ठीक है? अगर एक हज़ार बच्चों का बर्थ होता है तो उसमें से एक केस जो है वो Neural tube defect का देखने को मिलता है, एक से ज़्यादा देखने को भी मिलता है। क्लियर है? Important cause of fetal loss ठीक है? It is the opening in the spinal cord or brain which occurs very early in human development. That's ठीक है important characteristics of neural tube defect इसमें होता है क्या है कि जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन है उसमें ओपनिंग देखने को मिलती है। Clear the development of the spinal cord of the embryo begins as a flat region which rolls into the tube ठीक है क्या होता है कि जो स्पाइनल कॉर्ड है एम्ब्रियो की, ठीक है, वो एक फ्लैट रीजन से डेवलप होना शुरू हो जाती है, ठीक है, वो क्या हो जाती है, रोल हो जाती है into a tube tube like structure में, जिसको हम लोग बोलेंगे Neural tube. कब होता है ये? 28 डेज आफ्टर फर्टिलाइजेशन। क्लियर है? अब बोल रहा है when neural tube does not close completely, जब Neural tube अच्छे से क्लोज नहीं होती तो उसकी वजह से जो हमारे पास Neural tube defect है वो डेवलप होता है, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे types of neural tube defect की टाइप कौन कौन सी है, या तो ओपन Neural tube defect होगा या फिर क्लोज्ड, ठीक है। जो ओपन Neural tube defect है दैट्स अ वेरी कॉमन, ठीक है। Brain and spinal cord are exposed, that's important, exposed at birth through a defect in a skull और वर्टिब्रे, ठीक है। देखो क्या बोल रहा है कि जो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड है ना वो एक्सपोज्ड हो जाती है जब बर्थ होता है, ठीक है। क्यों होता है ये ऐसा? क्योंकि या तो स्कल या फिर वर्टिब्रे में कोई डिफेक्ट होता है। क्लियर है? आगे हम लोग पढ़ेंगे क्लोज्ड। क्लोज्ड क्या है? बहुत ही रेयर है कि बहुत रेयर केसेस में देखने को मिलता है closed type of neural tube defect, right. ये क्या है? It occurs when spinal cord defect is covered by skin, that's important point, skin, ठीक है। ये कब होता है? जब स्पाइनल डिफेक्ट जो है वो कवर्ड हो किससे? स्किन से। क्लियर है? जो ओपन है उसकी एग्जांपल में क्या आता है? Spina bifida with myelomeningocele, clear है, एनसेफेली एंड इंसेफेलोसील।
That's important examples भी पता होनी चाहिए कि ओपन neural tube defect में क्या आता है एंड क्लोज में आता है lipo myelo meningocele lipo meningocele tethered cord clear अब हम लोग पढ़ेंगे that's important type spina bifida occulta ठीक है, जिसको हम लोग बोल देते हैं एस से स्पाइना, बी से बाइफिडा एंड ओ से अकल्टा, ठीक है। Another form of neural tube defect, there is typically benign bony changes. कैसे चेंजेस देखने को मिलते हैं? Benign bony changes in one और मोर वर्टिब्रेज, ठीक है, but not involving the nerve within the spinal cord. ये क्या करता है कि नर्व को, nerve within the spinal cord को इन्वॉल्व नहीं करता। Only visible sign dimple in the skin. अगर तुम्हें डिम्पल दिखाई दे स्किन पे, ठीक है, जैसे कि हेयरी पैचेस भी दिखाई दे, कहाँ पे, जहाँ पे बहुत सारे हेयरी पैचेस है, ठीक है, वहाँ पे तुम्हें डिम्पल दिखाई दे तो तुम that's characteristics of the spina bifida occulta, ठीक है। आगे नेक्स्ट जो टाइप थी that is spina bifida. Spina bifida में एक्चुअल में हो क्या रहा है कि 60% केसेस में ये स्पाइना बाइफिडा देखने को मिलता है, ठीक है। Defect on skin bone due to lack of the closure of neural tube. That's important point कि जो Neural tube है वो अच्छे से क्लोज नहीं हो पाती, ठीक है। ये मैंने थोड़ा सा स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश की है इसकी, तो देख सकते हो। Occurs at the lumbar five and sacral one, ठीक है। कहाँ पे अकर होता है स्पाइना बाइफिडा, that's MCQs में भी पूछ सकते हैं आपसे। Occurs at lumbar 5 and S1, but sometimes it can be more extensive, ठीक है। कभी-कभी इससे भी ज्यादा, जैसे लंबर 5 से सेक्रल 1 तक ये फैलता है, इससे भी ज्यादा पार्ट्स में ये फैल सकता है, क्लियर है। नेक्स्ट है हमारे पास स्पाइना बाइफिडा विद मेनिंजियोसील। इसमें क्या होता है, bulge in lumbosacral region, bulge bulging सी देखने को मिलती है, जैसे मैंने ये स्पेलिंग से बना रखी है ना, बल्ज सा बन गया है, क्लियर है। Meningocele sac producing through the bone defect from the spinal cord and CNS, clear है। आगे क्या है हमारे पास, स्पाइना बाइफिडा विद मेनिंजियोमायोसील। इसमें क्या होता है कि बहुत ज्यादा स्वेलिंग, एक्सेसिव स्वेलिंग देखने को मिलती है, क्लियर है। Condition in which spinal cords और its nerve roots are in the meningocele sac, ठीक है। मतलब क्या बोल रहा है कि जितने भी नर्व्स रूट है, ठीक है, कि क्या है, नर्व रूट्स है, वो सारी हमें मेनिंजियोसील में देखने को मिलेगी, ठीक है। ये बहुत ही ज्यादा सीरियस वाली न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है, ठीक है। इसका अच्छे से treatment भी अभी फाइंड नहीं किया गया है। Patient may have complete paralysis भी हो सकता है, उसको कंप्लीट लॉस ऑफ ब्लैडर भी हो सकता है, ठीक है। ये था हमारे पास neural tube defect. तो इसके आगे हम फर्दर types पढ़ेंगे कि इसके लिए और क्या-क्या इसके अंडर आता है। That's यही था इसका। That's all about neural tube defect. Clear है? I hope you understand. ये short नोट्स है neural tube defect के और ये genetics का फर्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है। तो आज से हम लोग पढ़ेंगे सारे जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं genetics के, ठीक है। वीडियोस में कवर करने की कोशिश करूँगी कि सारे जितने भी genetics के टॉपिक है वो आपको यूट्यूब पे मिल जाए, और इसके नोट्स भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप वहाँ से ले सकते हो।